हेलो प्रेंट्स। वेलकम टू ओब्सकिचन। आजका रेसिपी साबुदना और कर्चे आलो की पापड बना हूँगे तो इसके लिए पहले छिलका निकल के पानी में रिप करके रखा और जो साबुदना पहले भिगो के रखा था ए पानी के साथ वैल करने रख देती हुँ देखी सेकते हैं पाटिटो पारी में लिजो के रखाता है इंग्रेट करके ऐसे लग्जदर इस वारे आड़ कर दूंगी देखी सेकते हैं अच्छी तरह से सब उदना वायल हो गया और जो पच्चा अलू ग्रेट करके रखा था वो सारे अलू एड़ कर दूंगी और अच्छी तरह से सब उदना के साथ वायल कर दूंगी अलू की कलर भी चेंच हो गया अब इसमें मसला आड़ करोंगी रमक एड़ किया जीरा आड़ कर दीती हूं और थोड़ा से रेट चिली पावडर अब तो ग्रीन चिली भी आड़ कर सकते हैं तो अच्छी तरह से बिक्स करके और दो मिनिट पका लोंगी और ठणा होने के ल जो आलू आर साबुदना का मिस्रन बनाया पपड के लिए वह आवी ऐसे छोड़ा स्पूंसर ऐसे देखे स्प्रेट कर देती हूं दूप में शुकाने के लिए रख दिया दूप में मैं दे रहा हूं और शुकने को बात मिलती हूं के लिए अलू की जो पपड बनाया मसला दर तो शुक्के रेडी हो गया आवी फ्राइ कर लेती हूं आली गरम हो गया फ्राइन के लिए रख देती हूं में हुए द्धार के टेंचे इता मैं है दुट वाल है गया कि इस नग्यडा की आढ़नगा मृश्चा लिया फ्राइद के यद्या प्राइय का सुकने को बाधना बात रख देख साथ हूं बाद इतना साथ है और फ्राइड करने को बाद इतना बड़ा हो जाता है साइट्स में तो बहुत ही क्रिस्पी एंड टेस्टी जानता है